नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम एएनएम 10709 भर्ती और एएनएम 12771 पदों पर होने वाली एक्सरे, ईसीजी और लैब टेक्नीशियन से संबंधित आपको महत्वपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको यही बताएंगे कि आखिरकार मुख्यमंत्री की जो बैठक संपन्न हुई है उसमें जो एएनएम 10709 भर्ती और Bihar Anm 12771 में होने वाली भर्ती के विषय में क्या कुछ फैसला लिया गया है और जो सवाल उठाया गया है, आखिरकार वो मुख्यमंत्री की अध्यक्षता की जो मीटिंग हुई थी उस मीटिंग में इस प्रश्न को उठाया गया है, तो आखिरकार अधिकारियों का जवाब क्या आया? क्योंकि आपको तो मालूम होगा कि लगातार बिहार में एएनएम छात्रों का प्रदर्शन जारी है। ऐसे में Bihar Anm 10709 भर्ती प्रक्रिया में लगातार जो संविदा वाले कैंडिडेट हैं वो काउंसलिंग की मांग कर रहे हैं। ऐसे ऐसे में जो मीटिंग हुई है उसमें क्या कुछ फैसला लिया गया है, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों आप लोगों से केवल एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि इसी तरह की जो लेटेस्ट अपडेट है वो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थी को मालूम होगा कि बिहार में एएनएम छात्रों का जो प्रदर्शन है वो लगातार चल रहा है और लगातार एएनएम छात्र संविदा वाले जितने भी कैंडिडेट हैं वो यही मांग कर रहे हैं कि एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में हर हाल में काउंसलिंग ही लागू हो, क्योंकि हमारा प्रयास यही था कि एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में काउंसलिंग ही लागू हो। ऐसे में जो सरकार का फैसला आया वो छात्रों के अनहित में आया, इसलिए लगातार छात्र प्रदर्शन कर रहे थे और प्रदर्शन करने के बाद लगातार लगभग 1000 से ज़्यादा जो एप्लीकेशन फॉर्म सीएम नीतीश कुमार को सौंपे गए थे। ऐसे में आयोग को भी ये फॉर्म सौंपा गया था, जो ज्ञापन दिया गया था। तो ज्ञापन देने के बाद आयोग ने सभी छात्रों के ज्ञापन का निस्तारण किया और निस्तारण होने के बाद जो मुख्यमंत्री की अध्यक्षता की मीटिंग हुई है उसमें एएनएम 10709 भर्ती से संबंधित लगातार फैसला लिया गया। अर्थात दोस्तों आपको तो मालूम होगा कि बिहार में एएनएम समेत 12771 पद के लिए भी नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, जिसमें ईसीजी, और एक्सरे तथा लैब टेक्नीशियन के पद शामिल हैं। ऐसे में जो ईसीजी, एक्सरे और लैब टेक्नीशियन का पद जारी किया गया था, उसमें जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था उस नोटिफिकेशन के अनुसार उसमें काउंसलिंग प्रक्रिया संभावित थी, लेकिन एएनएम 10709 भर्ती में काउंसलिंग प्रक्रिया संभावित नहीं हुई। तो लगातार अभ्यर्थियों का जो प्रदर्शन है वो और बढ़ गया और लगातार अभ्यर्थी यही मांग कर रहे थे कि एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में भी काउंसलिंग की ही मांग लागू हो, क्योंकि अगर ईसीजी में काउंसलिंग हो सकती है, एक्सरे में काउंसलिंग हो सकती है, तो क्या एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में काउंसलिंग नहीं हो सकती? ऐसा सवाल अभ्यर्थी लगातार कर रहे थे, जिसके माध्यम से मुख्यमंत्री की अध्यक्षता की जो मीटिंग हुई है उस मीटिंग में अब ये फैसला लिया गया है कि ईसीजी, लैब टेक्नीशियन और एक्सरे इन सभी वैकेंसियों पर भी जो एएनएम 10709 भर्ती की जो प्रक्रिया थी उसी आधार पर पूरा किया जाएगा। मतलब ईसीजी, एक्सरे, लैब टेक्नीशियन के जो पद निर्धारित किए गए थे उन सभी पद में भी अब परीक्षा का माध्यम चुना जाएगा और सभी छात्रों को, को एग्जाम के जरिए इसमें सिलेक्शन किया जाएगा। तो दोस्तों एक प्रकार से देखें कि देखें तो बिहार सरकार लगातार परिवर्तन पे परिवर्तन कर रही है, लेकिन एक स्पष्ट तौर पर ये घोषित नहीं कर पा रही है कि आखिरकार इन सभी वैकेंसियों का जो नोटिफिकेशन जारी किया जाता है और नोटिफिकेशन जारी होने के बाद बीच में ही क्यों बदला जाता है। क्या आयोग नोटिफिकेशन जारी होने से पहले उसको बदल नहीं सकता था? ऐसे में अगर नोटिफिकेशन जारी हो गया तो छात्रों के मन में लगातार चिंताएं उत्पन्न हुई कि इसमें काउंसलिंग की जो प्रक्रिया लागू है, तो फिर बाद में नोटिफिकेशन जारी होने के बाद ये खबर आई कि इसमें भी जो एक काउंसलिंग की प्रक्रिया लागू हो गई थी उसको रद्द करके इस भर्ती में भी एग्जाम का आधार माना गया है। अगर दोस्तों अगर इसी तरह का सिलसिला लगातार बिहार में चलता रहा तो हो सकता है कि बिहार आयोग जो वैकेंसी है केवल विज्ञापन ही निकालेगा और विज्ञापन निकालते निकालते जो भर्ती है उसको पूरा नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसको हर बार नोटिफिकेशन नि, निकालना है और सभी छात्रों से ऑनलाइन आवेदन करवाना है और ऑनलाइन आवेदन करवाने के बाद फिर उसमें लगातार परिवर्तन करना है। अगर यही सिलसिला आयोग का लगातार जारी रहा तो हो सकता है बिहार में जो भर्ती का विज्ञापन जारी होता है वो वैकेंसी पूरी ना हो सके, क्योंकि आपको तो मालूम है कि बिहार में अभी फार्मासिस्ट की भी, भी वैकेंसी है। फार्मासिस्ट की वैकेंसी का जो आधार है वो काउंसलिंग का आधार है। बहुत से छात्र लगातार इसमें भी चिंताएं उत्पन्न कर रहे हैं कि क्या फार्मासिस्ट की वैकेंसी को भी एग्जाम के थ्रू पूरा किया जाएगा। ऐसे में सवाल तो बनता ही है दोस्तों कि लगातार आयोग के माध्यम से जो परिवर्तन किया जा रहा है वो सभी वैकेंसियों में परिवर्तन किया जाएगा कि आखिरकार एएनएम ही वैकेंसी में। तो ऐसे में अध्यक्षता जो मीटिंग हुई थी उस मीटिंग में बहुत बड़ा फैसला लिया गया। सबसे पहले अधिकारियों के द्वारा सीएम नीतीश कुमार को जो प्राप्त ज्ञाप ज्ञापन सौंपा गया था, सभी छात्रों के द्वारा लगभग एक हज़ार से ज़्यादा ज्ञापन सौंपे गए थे, जिसमें से आयोग को भी सौंपा गया था और लगभग सीएम नीतीश कुमार को पत्र के माध्यम से भी सौंपा गया था। ऐसे में अधिकारियों के द्वारा जो ज्ञापन पहुंचा, उस ज्ञापन को सीएम नीतीश कुमार की जो अध्यक्षता की मीटिंग थी उस मीटिंग में अधिकारियों के द्वारा प्रस्तुत किया गया और प्रस्तुत करने के बाद यही निर्णय लिया गया कि आखिरकार बिहार में एएनएम 10709 भर्ती की जो प्रक्रिया है उस संविदा वाले छात्र काउंसलिंग की मांग कर रहे हैं, तो हमने आरक्षण तो दिया है। तो अध्यक्षता की मीटिंग में यह साफ फैसला लिया कि उसमें यह बताया गया कि हमने बिहार गवर्नमेंट के माध्यम से बताया गया कि हमने संविदा वाले छात्रों को 40% आरक्षण दिया है। अगर 40% आरक्षण के आधार पर वो अपनी ज्वाइनिंग पाना चाहते हैं तो बिहार बिहार में एक परिवर्तन की दिशा आ, लागू होगी। अगर वो काउंसलिंग की मांग कर रहे हैं तो काउंसलिंग प्रक्रिया इसमें लागू नहीं हो सकती, क्योंकि नई नियमावली लागू हो चुकी है और नई नियमावली के ही आधार पर हर वैकेंसी को पूरा किया जाएगा, चाहे वह ईसीजी की वैकेंसी हो, चाहे वह एक्सरे की वैकेंसी हो, चाहे जितनी भी वैकेंसी हो। हर।
दोस्तों अगर इस प्रकार देखा जाए तो बिहार गवर्नमेंट लगातार यही प्रयास है कि इस भर्ती में जितनी भी भर्ती है, चाहे जिसका नोटिफिकेशन जारी किया जाए, हर भर्ती में काउंसलिंग को जो आधार पुराना लागू था उस आधार को बदलकर सब में एग्जाम की प्रक्रिया लागू हो। तो जो मुख्यमंत्री की अध्यक्षता की मीटिंग हुई थी, वो बैठक के संपन्न के जो बैठक हुई थी उसमें यही फैसला लिया गया कि अब काउंसलिंग की प्रक्रिया लागू नहीं होगी, केवल एग्जाम के थ्रू हर वैकेंसी को पूरा किया जाएगा। तो दोस्तों जितने भी छात्र लगातार प्रदर्शन कर रहे थे और यही मांग कर रहे थे कि एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में भी काउंसलिंग ही लागू हो, तो दोस्तों आप आपका जो प्रदर्शन है वो व्यर्थ हुआ। ऐसे में जितने भी कैंडिडेट हैं वो लगातार यही मांग कर रहे थे कि मुख्यमंत्री जी अब इस वैकेंसी को केवल इस बार ही काउंसलिंग के आधार पर पूरा कीजिए, बाकी जो अगला आप नोटिफिकेशन जारी करेंगे उसको एग्जाम के थ्रू पूरा कीजिए। लेकिन बिहार गवर्नमेंट मानने का प्रयास नहीं कर रही है और यही बिहार गवर्नमेंट का लगातार प्रयत्न है और आयोग का भी यही प्रयत्न है कि हर भर्ती को केवल एग्जाम के थ्रू ही लागू किया जाए।
तो दोस्तों, आप लोग जितने भी कैंडिडेट हैं, जितने भी छात्र हैं जो लगातार यही प्रयास कर रहे थे कि इस भर्ती में काउंसलिंग की प्रक्रिया लागू हो, तो उन छात्रों के लिए निराशा की खबर है, क्योंकि बिहार में जो मुख्यमंत्री की अध्यक्षता की मीटिंग हुई थी उस मीटिंग में यही साफ-साफ स्पष्ट रूप में निर्णय लिया गया, क्योंकि अधिकारियों के द्वारा प्रश्न उठाया गया था कि लगातार अभ्यर्थी आज 21 दिन हो चुके हैं और 21 दिन से अभ्यर्थियों का प्रदर्शन जारी है। लगातार संविदा वाले छात्रों की यही मांग है कि इस भर्ती को एग्जाम के थ्रू ना पूरा करके बल्कि काउंसलिंग के आधार पर पूरा करें। ऐसे में आयोग भी अपना निर्णय जो है वह स्पष्ट नहीं ले पा रहा है, इसलिए आप के ही माध्यम से अब निर्णय की जो घोषणा है वो की जाएगी। तो दोस्तों, मीटिंग में सीएम नीतीश कुमार जी के द्वारा ये साफ-साफ स्पष्ट रूप में सूत्रों के अनुसार जो अपडेट मिल रही है, यही बताया गया है कि बिहार में जो एएनएम 10709 भर्ती की जो बहाली होगी उस बहाली को एग्जाम के ही आधार पर पूरा किया जाएगा, अर्थात सभी छात्रों को एग्जाम देना होगा। बिना एग्जाम के किसी भी छात्रों का सिलेक्शन एएनएम 10709 भर्ती प्रक्रिया में होना असंभव है। इसलिए दोस्तों, अगर एक प्रकार से देखें तो आपको, आपको अब जल्द से जल्द अपनी अपनी तैयारी में जुट जाना चाहिए, क्योंकि जो बिहार सरकार है वो अपना निर्णय जो है वो बदलने का प्रयास नहीं कर रही है। अगर बिहार सरकार के द्वारा निर्णय नहीं बदला जाएगा तो हो सकता है इसमें एग्जाम की प्रक्रिया लागू हो और एग्जाम का जो आधार है वो ऑनलाइन आवेदन पूरा होने के बाद हो सकता है बिहार गवर्नमेंट जल्द से जल्द एग्जाम की तिथि का भी निर्धारण कर दे। अगर एग्जाम की तिथि का निर्धारण जल्द से जल्द हो जाएगा तो आपके पास जो समय है एग्जाम की तैयारी करने का वो नहीं बचेगा। इसलिए दोस्तों, बिहार सरकार का के पास जो आ, डाटा सत्यापित किया गया था उसमें यही किया गया था कि इस भर्ती को हर हाल में दिसंबर के लास्ट माह तक पूरा करना है और सभी छात्रों से एग्जाम लेना है, और एग्जाम लेने के बाद इस इसका में जो अगला चरण निर्धारित किया जाएगा काउंसलिंग की प्रक्रिया, फिर उसके बाद जो अगला चरण निर्धारित किया जाएगा वो होगा ज्वाइनिंग लेटर वितरण। तो ऐसे में अगर देखा जाए तो हर हाल में जनवरी से फरवरी तक एएनएम 10709 भर्ती का की जो प्रक्रिया है उसको पूरा करने का जो लक्ष्य है बिहार सरकार के गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित किया गया है, और ये भी सुनिश्चित किया गया है कि जल्द से जल्द आवेदन जो प्रक्रिया है उसको पूरी किया जाएगा और आवेदन प्रक्रिया पूरी होने के बाद जल्द से जल्द एग्जाम की तारीखों का निर्धारण कर दिया जाएगा। तो इसलिए दोस्तों, आप लोग जितने भी कैंडिडेट हैं, तो आपके पास अभी जो समय बचा हो है वो बहुत कम समय है। अगर बिहार सरकार नवंबर या दिसंबर के प्रथम सप्ताह या दिसंबर के आखिरी सप्ताह में एग्जाम की तिथि का निर्धारण करती है तो हो सकता है जो एग्जाम
की एग्ज़ाम की प्रक्रिया हो वो पंद्रह दिसंबर से लागू हो जाएगी। अगर पंद्रह दिसंबर तक एग्ज़ाम की जो प्रक्रिया है उसको लागू किया जाएगा तो हो सकता है पंद्रह जनवरी से बीस जनवरी के मध्य इसका रिजल्ट भी आ जाएगा। अगर रिजल्ट आ जा आ, आ गया तो काउंसलिंग की प्रक्रिया जल्द हो जाएगी। यानी इस भर्ती को अगर बात करें तो इस भर्ती का जो आधार है वो एग्ज़ाम का ही आधार है और इसको जो पूरा करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया वो हर हाल में फरवरी तक इस भर्ती को पूरा करके सभी छात्रों को नियुक्ति पत्र का वितरण बिहार गवर्नमेंट के द्वारा देना देने का लक्ष्य निर्धारित है। क्योंकि बिहार में चुनाव की जो प्रक्रिया है उसको भी बिहार गवर्नमेंट के द्वारा पूरा करना है। ऐसे में चुनाव से पहले ही बिहार सरकार यही चाहती है कि इस भर्ती को जल्द से जल्द पूरा किया जाए और सभी छात्रों को जो नियुक्ति पत्र वितरण है उसको जल्द से जल्द दे दिया जाए। तो दोस्तों, आप लोग जितने भी छात्र हैं।